Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So आज हम डिस्कस करेंगे class nine science chapter one that is matter in our surrounding का नेक्स्ट टॉपिक, जिसका नाम है characteristics of a particles of matter. जो matter के पार्टिकल्स होते हैं उनकी क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। तो सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक है particles of matter have spaces between them. तो जो matter के पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में क्या होता है, स्पेस होता है, जगह होता है। अब इसे हम समझेंगे कैसे, प्रूव कैसे करेंगे, तो यहाँ पर हम एक एग्जांपल लेने वाले हैं। तो यहाँ पर हम ले लेते हैं एक बीकर, और बीकर में हमने ले लिया है हंड्रेड एम एल वाटर। सपोज अब हमने इतना पानी ले लिया है, ठीक है, और हमने मार्क कर दिया यहाँ तक, वाटर का लेवल यहाँ तक है, हमने हंड्रेड एम एल वाटर लिया है, हंड्रेड एम एल वाटर। अब देखिए इसमें हम ऐड करेंगे, क्या ऐड करने वाले हैं, ट्वेंटी ग्राम सॉल्ट, ठीक है। वाटर में हम ट्वेंटी ग्राम सॉल्ट ऐड करेंगे और उस-, उसको अच्छी तरीके से डिज़ोल्व कर लेंगे। तो जब आप वाटर में सॉल्ट को डिज़ोल्व कर लोगे तो उसके बाद आपको देखना है कि क्या वाटर का लेवल बढ़ा है या उतना ही है। तो जब आप ये एक्टिविटी करोगे ना तो आप ये ऑब्जर्व करोगे कि ये वाटर का लेवल उतना ही रहता है, बढ़ता नहीं है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये जो वाटर हमने लिया है, वाटर के जो पार्टिकल्स हैं, ये जो वाटर के पार्टिकल्स हैं, इनके बीच क्या है, इनके बीच स्पेस है। देखिए स्पेस है, जगह है। इसी जगह को सॉल्ट के पार्टिकल्स ऑक्यूपाई कर लेते हैं। ये जो सॉल्ट के पार्टिकल्स हैं ये क्या करते हैं, ये आकर यहाँ पर ये जो वाटर के पार्टिकल्स हैं इनके बीच में जगह है, तो सॉल्ट के पार्टिकल्स आकर इनके बीच में बैठ जाते हैं, स्पेस ऑक्यूपाई कर लेते हैं। इसीलिए वाटर का लेवल उतना ही रहता है, बढ़ता नहीं है। ओके, तो इससे हमें क्या समझ में आया कि जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में क्या होता है, स्पेस होता है। ऑलराइट, तो ये था पहला कैरेक्टरिस्टिक्स। अब हम डिस्कस करेंगे second characteristic. Then second characteristic is particles of matter are continuously moving. जो matter के पार्टिकल्स होते हैं वो कॉन्टीन्यूसली मोशन में होते हैं, वो कॉन्टीन्यूसली मूव करते रहते हैं। अब इसे हम समझेंगे दो एग्जाम्पल से। तो सबसे पहले एग्जाम्पल है इंसेंस स्टिक, जो अगरबत्ती होता है। आप पूजा करते हो तो अगरबत्ती जलाते हो और उसे एक जगह पर रख देते हो। आपने उसे एक जगह पर रखा है, लेकिन उसका जो स्मेल होता है ना वो पूरे घर में फैल जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो पार्टिकल्स निकल रहे हैं, आपने अगरबत्ती जलाया है, ठीक है, तो उसका जो धुआं निकल रहा है उसमें पार्टिकल्स भी प्रेजेंट है, ठीक है, तो वो जो पार्टिकल्स निकल रहे हैं वो क्या करते हैं, वो मूव करते रहते हैं। मूव करते करते वो एयर के साथ मिक्स हो जाते हैं और वो जो खुशबू है पूरे घर में फैल जाता है। तो इस एग्जाम्पल से हमें क्या समझ में आया है कि जो पार्टिकल्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो मूव करते रहते हैं।
अब एक और एग्जांपल से समझते हैं। बीकर में हमने वाटर ले लिया है, वाटर में हमने ऐड किया है क्या, टू क्रिस्टल, किसका, पोटेशियम परमैंगनेट का। और इस बीकर को ना आपको ऐसे ही रख देना है कुछ देर के लिए। थोड़ी देर बाद जब आप देखोगे ना तो जो पानी का कलर है ना पूरा पर्पल हो गया होगा, पूरा पर्पल हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये जो पोटेशियम परमैंगनेट के जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो क्या करते हैं, वो कॉन्टीन्यूसली मूव करते रहते हैं, मूव करते रहते हैं और पानी के साथ क्या होते हैं, अच्छी तरीके से मिक्स हो जाते हैं और उसका कलर पर्पल हो जाता है। तो इन दोनों ही एग्जाम्पल से हमें ये समझ में आया है कि किसी भी मैटर के पार्टिकल्स होते हैं वो उनका क्या होता है, वो कॉन्टीन्यूसली मूव करते रहते हैं। अब कोई भी पार्टिकल मूव कर रहा है, क्यों कर पा रहा है? क्योंकि उसके अंदर क्या है, काइनेटिक एनर्जी है। कोई भी सब्सटेंस हो, कोई भी ऑब्जेक्ट हो, अगर वो मोशन में है, अगर वो मूव कर रहा है तो उसके पास क्या है, उसके अंदर एक काइनेटिक एनर्जी है। काइनेटिक एनर्जी क्या होता है? Energy possessed due to motion of particle is called as kinetic energy. मतलब किसी भी पार्टिकल, यहाँ पर हम पार्टिकल की बात कर रहे हैं, आप कोई भी ऑब्जेक्ट ले लो, ठीक है, कोई भी सब्सटेंस ले लो, किसी भी सब्सटेंस को मूव करने के लिए एक एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, एक ताकत की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो उसी एनर्जी को हम बोलते हैं काइनेटिक एनर्जी। अब देखिए ये पार्टिकल्स मूव क्यों कर पा रहे हैं? क्योंकि पार्टिकल्स के अंदर क्या है, उनके पास एक काइनेटिक एनर्जी है। कोई भी सब्सटेंस, कोई भी ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, क्यों मूव कर पा रहा है, क्यों मोशन में है वो? क्योंकि उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी होता है। फॉर एग्जांपल मैंने मार्कर लिया, मार्कर को मैंने ऐसे रख दिया है, तो क्या ये मूव कर पा रहा है, ये मोशन में नहीं, ये मोशन में नहीं है, तो इसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, ज़ीरो होगी। अगर मैंने बॉल लिया है, बॉल को मैंने धीरे से रोल किया है, तो क्या है, उस बॉल के पास काइनेटिक एनर्जी है, कम है लेकिन काइनेटिक एनर्जी है। अगर बॉल को ऐसी एक जगह पर रख दो तो क्या वो बॉल मोशन में है, मूव कर रहा है? नहीं, तो उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, ज़ीरो होगी। अगर उसी बॉल को मैं एकदम स्पीड से, एकदम स्पीड के साथ रोल करती हूँ तो उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, ज़्यादा होगी। वैसे ही यहाँ पर है, अगर ये जो हम, हमने बीकर में क्रिस्टल डाला है पोटेशियम परमैंगनेट का, इसको अगर हमने हीट किया होता, अगर इसको हमने हीट किया होता तो जो पार्टिकल्स है, पार्टिकल का मूवमेंट फास्ट हो जाता। जब पार्टिकल का मूवमेंट एकदम फास्ट हो जाता तो ये जो कलर है ना फटाक से पर्पल हो जाता, इसको टाइम नहीं लगता, ठीक है। तो जब हम टेम्परेचर को इंक्रीज़ करते हैं ना तो पार्टिकल का मूवमेंट फास्ट हो जाता है। तो इससे हम बोल सकते हैं कि टेम्परेचर इंक्रीज़ करने पर पार्टिकल्स का काइनेटिक एनर्जी भी इंक्रीज़ हो जाता है। ओके, अब नेक्स्ट इसी में एक और टॉपिक जुड़ा हुआ है, डिफ्यूजन।
सो डिफ्यूजन क्या होता है? मिक्सिंग, किसी भी दो डिफरेंट टाइप ऑफ पार्टिकल का मिक्स होना। कैसे? ऑन देयर ओन। जब दो डिफरेंट टाइप ऑफ पार्टिकल खुद से मिक्स होते हैं उसे हम बोलते हैं डिफ्यूजन। हमने यहाँ पर एग्जाम्पल लिया था अगरबत्ती का, ठीक है, अगरबत्ती हमने जला कर रख दिया तो उसके पार्टिकल्स क्या हुए, वो एयर के साथ खुद मिक्स हुए, हमने मिक्स नहीं करवाया उसे, वो खुद मिक्स हुए हैं। और मिक्स होने की वजह से वो जो, अ, सुगंध होता है अगरबत्ती का पूरे घर में फैल जाता है। ओके, ऐसे ही हमने यहाँ पर दूसरा एग्जाम्पल भी लिया था। यहाँ पर भी क्या हुआ, यहाँ पर हमने वाटर में दो क्रिस्टल डाल दिए थे पोटेशियम परमैंगनेट के, हमने उसको अपने हाथ से स्टर नहीं किया था, अपने हाथ से डिज़ोल्व नहीं किया था, ये खुद से पानी का कलर पर्पल हुआ। तो ये भी डिफ्यूजन का एग्जाम्पल हो गया। आप एक और एग्जाम्पल ले सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने बीकर में वाटर लिया, वाटर में आपने दो या तीन ड्रॉप इंक का डाल दिया है और बीकर को एज इट इज़ रख दो, थोड़ी देर बाद वो पानी पूरा ब्लू हो जाएगा। तो हमने उसको अपने हाथ से स्टर नहीं किया है इंक डालकर, अगर हाथ से स्टर करते तो वो प्रोसेस फास्ट होता, फटाक से वो ब्लू हो जाता। लेकिन आप ऐसे ही रख दो, उसमें इंक डाल दो वाटर में, तो क्या होगा, एक मिनट दो मिनट लगेगा, लेकिन खुद से वो पूरा पानी ब्लू हो जाएगा। ठीक है, तो वो खुद से हो रहा है। तो जो भी डिफरेंट टाइप ऑफ पार्टिकल जो होते हैं वो खुद से मिक्स होते हैं, उसे हम डिफ्यूजन बोलते हैं। ऑल राइट, डिफ्यूजन तीनों स्टेट में होता है, सॉलिड, लिक्विड, गैस तीनों में डिफ्यूजन होता है, लेकिन सबसे फास्ट डिफ्यूजन गैसेस में होता है और सबसे स्लो डिफ्यूजन किस में होता है, सॉलिड में। Then third characteristic is particles of matter attract each other. जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं वो क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। जैसे यहाँ पर हमने ले लिया एक मैटर, कोई भी मैटर है, तो इसके जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, मतलब एक दूसरे से जुड़ा रहना चाहते हैं। ठीक है, पार्टिकल के बीच में क्या होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, F O A, force of attraction. जैसे यहाँ पर हमने लिया है आइस, ठीक है, तो क्या आप आइस को ब्रेक कर सकते हो अपने हाथ से? नहीं कर सकते, क्योंकि इनके बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है ना, जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ही ज़्यादा होता है। कोई भी सॉलिड ले लो आप, ठीक है, सपोज ये सॉलिड है, क्या मैं इसको ब्रेक कर पाऊँगी? नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि इनके बीच का जो पार्टिकल के बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वो कैसा है, बहुत ही ज़्यादा होता है। ओके, अब हम लिक्विड की बात करते हैं, हमने वाटर लिया है, आप एक बाल्टी लो, बाल्टी में पानी भर लो, आप उसमें इस तरीके से हाथ घुमाओ, क्या आप हाथ घुमा पाओगे? हाँ, घुमा पाएंगे। ठीक है, तो इसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो कैसा होता है, वो लेस होता है as comparison to solid. Liquid में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होता है। लेकिन जो गैसेस होते हैं जैसे वाटर वेपर है, तो इसमें हम इजीली हाथ घुमा सकते हैं, क्योंकि इसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसा होता है, लीस्ट होता है, बहुत ही कम होता है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन।
तो इससे हमें क्या समझ में आता है कि ये जो मैटर्स होते हैं सॉलिड, लिक्विड, गैस, तीनों में क्या होता है, तीनों में पार्टिकल्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, बस थोड़ा सा डिफरेंट होता है। सॉलिड में क्या होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होता है, लिक्विड में कम होता है और गैसेस में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत कम होता है। सो आई होप कि आपको ये टॉपिक समझ में आया हो। अगर वीडियो समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you so much for watching this video.